कि हैं लोगा इस स्वागत है ऐसे का और नहीं वीडियो में आज बे आपको पुड़े वारे में बताने जा रहो है इससा क्या हुआ मैं वीडियो बना कैसे रहो वो जरी बता बटा आप तक ये बात पहुचारी जरूरी थी मैं बचूगा कि नहीं मुझे ये भी नहीं बता है क्योंकि मेरे सब बुरा हुआ है इस वीडियो को पंजाब, पुलिस, केजरीवाल, मौधी सरकार हर जगा ट्विटर पे जरूर शेयर करना है ताकि जल्दी से जल्दी आक्शन लिया जाए जिलो ने मेरे साथ ऐसा किया है अपको बता होगा थोड़े दिन पहले मैंने एक पॉपलैटी के उपर एक वीडियो मनाई थी पॉपलैटी में क्या चीज़े चल रही है एंड मैंने फैक्ट रखे थे जो रखने थे एंड उस वीडियो से किसी को बुरा लग गया ठीक है, मैंने किसी को गाली नहीं दी, किसी को फाल तो नहीं बोला मैंने सिरफ फैक्ट रखे थे, यह न, वो किसी को बुरा लग गया, उसने मुझे फोन किया जिसका नाम था डाकू, डाकू ने मुझे फोन किया, मैं सांस में नहीं ले पा रहा हूँ, देख लो मेरे नाथ के पूरी हड़ियां तूट गई है यहां सरजरी हुई है मेरे आथ के अंदर चोट लगी है मेरे हाथ के हड़िय तूट गई है मेरे पीठ में बहुत चोट लगी है मेरे पैर के हड़िय तूट गई है मैं किस तरीके से वीडियो मना रहा हूँ आप तक पहुंचा रहा हूँ मुझे रही पता बट आप सभी अगर सपोर्ट करोगे तो मुझे इंसाब चुरूर मिलेगा मैंने पॉपलैटिक उपर वीडियो मनाई थी डाकू को बूरा लगा डाकू ने मेरा नुम्मर कहीं से निकलवा के मुझे फोन किया और मुझे गालिया देने लग गया फोन पे और मैंने उससे बोला भाई क्या चाते हो तो उसने बोला मैंने तिरसे मिलना है तो मुझे अपने एडरेस दे फिर उसने काफी सारे बंदों से मेरा अड्रस निकलवाने की कोशिश की और मेरा अड्रस निकलवाया और उसके बाद उसने किया कि आप मुझे नहीं बता बट आज परसो की बात बता रहो परसो डाकू ने मुझे धंगी दी थी आज मेरे घर पे सुबह 6 बजे मैं सो रहा था कोई गेट खट खट आता है मम्मी गेट पे जाते हैं मम्मी पूछते कौन तो वो बोलते पारस से मिल ला है तो मम्मी वो लगा चलो कोई दोस्त होगा मम्मी ने गेट खोल दिया उन सब के पास हतियार थे लोहे की रोड थी और आठ बंदे आये थे वो सीधा मेरे कमरे में आये मम्मी को धक्का मार के उनने गिरा दिया और वो मुझे पागलो की तरह मारने लग गए मैं उठा मैने उन से पूछ रहे की कोशिश की भाई हुआ क्या बात तो बताओ वो कुछ नहीं बोल रहे एक बंदा वीडियो मना रहा था बाकि सब मुझे मार रहे थे मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया मैं अद्मरा हो गया एक तरह से ब्योशी हो गया इतना मारा उन्होंने इतना मारा मुझे मेरे हाथ की हड़ी मेरे पैर की हड़ी मेरे नाग की हड़ी मेरे शरीर में इतने सारे जख़ब हो गए है बहुत मुझे से वीडियो मना रहा हूँ आप तक ये बात पहुचा रहा हूँ मुझे आप सभी के सपोर्ट की जरूरत है जितने चैनल और न्यूज वाले सबको ये वीडियो टैक करो एंड खास का ट्वीटर पर ये वीडियो शेर करो सब लिंक शेर करो मौधि सरकार को, केजरी वाल को एंड मंजाब पुलिस को क्योंकि मैं मंजाब से हूँ मैंने इसके खिलाख मंजाब पुलिस से बात की उनका कोई अच्छा रिस्पोंस नहीं आया वो बोलते कि हम कर रहे हैं तैकी कत कर रहे हैं बट कोई मेरा हाल चल पूछने नहीं आया कोई पूस्ताच नहीं कुछ भी अपडेट नहीं है तो मैं हाज जोड के आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अगर चाहोगे तो मुझे जरूर इंसाफ मिलेगा एंड जो आठ बंते मुझे मारने आये थे वो गाड़ी पे आये थे दो बाइक थी एक एक्टिवा थी एंड सब के पास हत्यार थे जो मुझे बचाने आ रहा था उसको भी भगा रहे थे बोल रहे थे हम तुम्हें भी मारेंगे हमारे पास हत्यार है अगर कोई आगे आया तो जाव से मार देंगे धंकी दे रहे थे और मैं मुझे नहीं पता इस वीडियो के बनाने के बाद मैं बच्चों का कि नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा चोटे लगी हैं सांस भी नहीं ले पा रहा हूँ मुझ से सांस ले रहा हूँ कुछ खा नहीं पा रहा हूँ और बहुत ज्यादा सीरियस कंडिशन है और अभी वो दोबारा भी हमला कर सकते हैं डो आइडिया बट अभी मैं अपने इस वाले घर से कहीं होड़ शिफ्ट हो रहा हूँ सिफ्टी के लिए बट आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत जरूरत है इस वीडियो को जाद से जादा शेयर करो हर नए उस चैनल पे हर बंदे के पास ये वीडियो जानी चाहिए ताकि मुझे मेरे को वो मिले क्या गहते हैं उसे इंसाफ मिले प्लीस इतना काम आप कर सकते हो सब को बता है मैं कैसा हूँ अस तक मैंने किसी को कुछ बुरा नहीं बोला कुछ बुरा नहीं किया आपका प्यार और सपोर्ट चीए बस बाकी मिलते हैं अगर बचे तो तो हेलो गाईज अगर आपका आट किस्नू वीडियो में देखो भाई पारास भाई का वीडियो में ने देखा और उन्होंने नाम लिया डाकू लेकिन मेरे चैनल का भी नेम डाकू गेमिंग है और वो बात कर रहे थे दूसरे डाकू की में आपे तो भाई ये दूसरा डाकू है मैं अलग डाकू हूँ भाई मेरी चैनल पर कॉमेंट और मत करो ऐसा और पारस भाई के साथ मेरा वीडियो मेरे दोस्त है और मैं आपको इसमें भी दिखा दाऊं देख लो देखो भाई कि भाई वह में नहीं हूँ दूसरा है देखो यह पारस भाई यह रहे देखो पारस भुआ है फ्रेंड यह protocol और हैट मत करकाको यह अपने टे बैं गलत फ्यमी नहीं रखने को और पारस भैसे भी बात हो गई मेरी तो उन्होंने बोला कि मैं पूरा नाम नहीं बोल पाया डाकूई बोल दिया मैं तो मैंने का चलो ठीक, अभी मैं बात कर लेता हूँ, मैं वीडियो डाल देता हूँ तो भाई बस इसलिए वीडियो बनाये था, तो चलो भाई, जो भी है, पारस भाई जल्दी से ठीक हो जाए तो बस चलो वीडियो को एंड करता हूँ